नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका SSC learning point by Singh sir. आज हम करेंगे 15 नवंबर के shift-3 का पेपर, ठीक है। ये 6 नंबर का सेट है, बाकी जो भी 5 सेट हो चुके हैं उनको भी जाकर देख लें, कुछ ना कुछ आपको सीखने को मिलेगा। और 14 तारीख की सभी pdf यानी कि solution pdf आपको telegram channel पर प्रोवाइड कर दी गई है, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो उसको भी जाकर ज्वाइन कर लें। चलो फिर स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए। पहला सवाल है, कह रहा है एक मीनार के शीर्ष पर अर्धगोलाकार गुंबद है जिसका पृष्ठीय क्षेत्रफल लगभग इतना स्क्वायर फीट है, गुंबद का आयतन बताना है। सिंपल बात है, देखो अर्धगोलाकार का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, थ्री पाई आर स्क्वायर होता है, बराबर में क्या दिया था, थ्री सिक्स थ्री पाई दिया था। ये इससे कैंसिल आउट हो गया, इधर करेंगे तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तीन एकम तीन, आर बराबर क्या आ गया, ग्यारह आ गया। तो गुंबद का आयतन हमें बताना था, यानी कि अर्धगोलाकार है तो दो बटे तीन पाई और इधर हो जाएगा आर क्यूब, ठीक है, क्योंकि आधा था तो दो बटे तीन पाई का तो मान रखना नहीं है, आर क्यू का मान हो जाएगा ग्यारह का क्यूब यानी कि तेरह सौ इकतीस। तो दो एकम दो, दो तीन छः, दो तीन छः, दो एकम दो बटे में तीन हो गया, इंटू में पाई, इधर करेंगे तो तीन अट्ठे चौबीस हो गया। अब देखो एक ही ऑप्शन में केवल आठ था तो कितना फायदा मिला, बहुत ज्यादा। अगला सवाल कह रहा है जीसान ने 40 मिनट के लिए इतने की चाल से और इतने मिनट के लिए इतने की चाल से यात्रा की, तो औसत चाल बतानी। भाई देखो एवरेज स्पीड फार्मूला क्या होता है, total distance upon total time. अब डिस्टेंस जब हमें निकालनी है तो क्या करना पड़ेगा, स्पीड इंटू में टाइम करना पड़ेगा। अब हमें पूरी गणना किलोमीटर प्रति घंटा में करनी है तो उसी हिसाब से लिखेंगे। तो 40 बटे में 60, भाई 40 मिनट यहाँ पर दिया था, घंटे में चेंज कर लिया, इंटू में 75 कर दिया, प्लस में 20 मिनट, मिनट को घंटे में चेंज किया, इंटू में 60, ये टोटल डिस्टेंस हो गई। टोटल टाइम लिखेंगे तो 40 प्लस का 20 और बटे में कर देंगे 60। आप समझ गए होंगे क्योंकि हम घंटे में बनाना है और फार्मूला क्या होता है, total distance upon total time. Time नीचे लिखा, मिनट में हो गया, घंटे में चेंज कर लिया। तो ये जो 60 से 60 है ये सारे कैंसिल आउट हो जाने। तो आपको ये ध्यान रखना था कि कैलकुलेशन कितना इसमें लिखना है। मान लो इस टाइप के क्वेश्चन आ जाते हैं तो उसमें कितना कम से कम लिखना है, तो इस वजह इस चीज़ को आप याद रखना, अगली बार जब भी सवाल करो तो स्टेप्स कटिंग होनी चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर देखो नीचे जीरो से जीरो ये कॉमन हो रहा था तो ऊपर में भी दो जीरो कॉमन हो रहे थे। चार पंजे बीस हो गया, चार सत्ते अट्ठाईस, दो तीस हो गया, प्लस में एक सौ बीस हो गया और बटे में कर देंगे तो चार दो छः हो गया, यानी कि जीरो हो गया, दो हो गया, तीन एक चार हो गया, बटे में छः, यानी कि सत्तर किलोमीटर प्रति घंटा आंसर। अगला सवाल, रमेश ने कुछ राशि 12% साधारण ब्याज पर और उतनी ही राशि 15% साधारण ब्याज पर प्रत्येक को 2 वर्ष के लिए उधार दिया। यदि उसका कुल ब्याज इतना था तो उधार दी गई राशि 12% पर कितनी थी?
तो हमने ये मान लिया कि दोनों जगह पे सौ सौ रुपए की दी, भाई देखो कुछ राशि यहाँ पर दी, यहाँ पर भी करा उतनी ही राशि, यानी कि पहली कंडीशन में बारह गुणे में दो करते तो चौबीस ब्याज मिलता, दूसरी कंडीशन में पंद्रह गुणे में दो करते तो तीस मिलता। भाई पी आर टी अपॉन में हंड्रेड, पी का मतलब हमने सौ मान लिया तो सौ बटे सौ करेंगे कैंसिल आउट, तो रेट इंटू टाइम जो बचा वही तो ब्याज बन रहा है। हमारे हिसाब से टोटल ब्याज कितना हो गया, चार तीन दो पाँच हो गया। इसका मान दिया गया था सिक्स सेवन फाइव। हमसे पूछा गया उधार दी गई राशि यानी कि हंड्रेड का मान, यानी कि सिक्स सेवन फाइव अपॉन में हो गया फिफ्टी फोर इंटू में हो गया हंड्रेड। तो यहाँ से नौ छक्का चौवन हो गया, नौ सत्ते तिरसठ, नौ पन्ना पैंतालीस हो गया। अब यहाँ पर डायरेक्ट लिख लो पचहत्तर सौ बटे में छः, तो इधर करेंगे छः कम छः हो गया, बचा एक, छः दूनी बारह, छः पंजे तीस, बारह सौ पचास आंसर आ गया। अगला सवाल, एक धनात्मक पूर्णांक को अभाज्य कहा जाता है यदि वह स्वयं और एक के अलावा किसी भी धनात्मक पूर्णांक से विभाज्य नहीं हो। मान लीजिए कि के एक अभाज्य संख्या है जो पाँच से बड़ी है। जब के स्क्वायर प्लस उन्नीस को बारह से विभाजित किया जाता है तो शेषफल क्या होगा। अब देखो यहाँ पर कुछ पर, उसने स्पेसिफाई तो नहीं किया है, बस ये बताया कि पाँच से बड़ी है, तो के अभाज्य संख्या है पाँच से बड़ी, हम सात मान लेते हैं। यहाँ पर सात रखेंगे तो उनचास प्लस का उन्नीस हो गया, यानी कि नौ नौ अट्ठारह, हासिल लगा एक पाँच एक छः हो गया, बटे में बारह करेंगे तो बारह पंजे साठ हो गया, रिमाइंडर कितना आ गया, आठ आ गया। बस स्पेसिफाई नहीं किया कि किससे छोटी है, उसने बड़ी बोल दी तो पाँच बराबर हमने रख ली, सात रख ली, उससे बड़ी रख के देख लेते जहां पर भी मिल जाता है। अगला सवाल, ये तो आसान है, सबसे पहले जिस पर बार लगा है उसको सॉल्व करते हैं, तो नौ से छः गया तीन हो गया, और यहाँ पर कुछ नहीं, दस से सात गया तीन, यानी कि फोर पॉइंट थ्री थ्री। इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो ग्यारह से तीन गया तो आठ हो गया, आठ से तीन गया तो पाँच हो गया, नौ से चार गया पाँच हो गया। अब इन दोनों को ऐड करेंगे, आठ सात पंद्रह की पाँच, हासिल लगा एक, छः पाँच ग्यारह हो गया, हासिल लगा एक, पाँच तीन आठ दशमलव एक पाँच हो गया। फिर इन दोनों को ऐड करेंगे तो छः पाँच ग्यारह हो गया, दो हो गया, आठ दो दस हो गया, फिर बारह माइनस कर देंगे, यानी कि दस से एक गया तो नौ बच गया, नौ से दो गया तो सात बच गया, यानी कि पॉइंट सेवन नाइन, अच्छा वन और आ जाएगा, तो ये आंसर हो गया। अगला सवाल, अब देखो कह रहा है एक संख्या को पहले तीस परसेंट घटाया जाता है, फिर चालीस परसेंट बढ़ाया जाता है, परिणामी संख्या को फिर से पाँच परसेंट बढ़ाया जाता है, कुल कितने परसेंट की वृद्धि या कमी हुई। अब ये सक्सेसिव वाला है, आपकी कैलकुलेशन अच्छी है तो फार्मूला जो होता है आपकी उससे भी कर सकते हो, नहीं अच्छी है तो सक्सेसिव से भी बना सकते हो। जैसे अगर लगाते तो हमारे पास तीन, तीस, चालीस और पाँच, ठीक है, इसको घटाया जाता है, बाकी सब बढ़ाए जा रहे, तो इसके साथ लगाते तो माइनस तीस प्लस का चालीस माइनस का तीस गुणे में चालीस बटे में सौ आ जाता, यानी कि जीरो से जीरो चला गया, चार तीन बारह हो गया, इधर करते तो प्लस का दस माइनस का बारह, यानी कि यहाँ पर आ जाता कितना, दो परसेंट आ जाता।
इसके बाद पाँच परसेंट के साथ हम लगा लेते हैं, यहाँ पर करते तो पाँच दो सात पाँच, देखो माइनस का दो क्योंकि कमी हो रही, प्लस का पाँच, माइनस का पाँच गुणे में दो बटे में सौ हो जाता। तो इधर करते हम पाँच से दो यानी कि तीन प्लस का जाता, पाँच दूनी दस, और देखो दस करते तो एक जीरो चला जाता, एक तो बचता पॉइंट वन आ जाता, यानी कि तीन से पूरा एक घटा देंगे तो दो और दस से एक गया नौ, यानी कि टू पॉइंट नाइन परसेंट की प्लस का आया, इसलिए क्या होगी, वृद्धि होगी। माइनस का आता तो क्या होता, लॉस होता। ये चीज़ आप ध्यान रखना। और आप अगर सक्सेसिव से लगाना चाहते तीस परसेंट को तीस, तीन बटे में दस, यानी कि दस से तीन कम हुआ तो कितना हो गया, सात हो गया। चालीस परसेंट बढ़ाया, बीस दूनी चालीस, बीस पंजे सौ, पाँच से सात हो गया। पाँच परसेंट बढ़ाया यानी कि एक बटे में बीस, तो बीस से कितना हो गया, इक्कीस हो गया। अब यहाँ पर गुणा कर लेंगे तो बीस पंजे सौ यानी कि एक हज़ार बन गया। इधर करेंगे तो इक्कीस सत्ते एक सौ सैंतालीस हो गया, सत्तू सत्तू उनचास हो गया, सात चौक अट्ठाईस और चार बत्तीस हासिल लगा, तीन सात एकम सात और तीन दस हो गया। अब यहाँ से कितने की वृद्धि हो रही, उनतीस की, किससे, एक हज़ार से, गुणे में सौ कर देंगे यानी कि टू पॉइंट नाइन आ गया। तो जिससे भी करना चाहो, जो भी कैलकुलेशन आपको आसान लगे उससे कर लो। अगला सवाल, यदि एक बेलनाकार टंकी की धारिता इतनी मीटर क्यूब है, इसके आधार का व्यास इतना है, तो टंकी की गहराई बताइए। अब देखो धारिता हमको दी गई थी, यानी कि उसका कुल मिलाकर वॉल्यूम हमको दिया गया था, यानी कि पाई आर स्क्वायर एच बराबर में दिया गया था फोर्टीन वन सिक्स एट। अब यहाँ पर बाईस बटे में सात, आर का मान कितना हो गया, आर बराबर में फोर्टीन, क्योंकि हमको व्यास दिया गया था, रेडियस फोर्टीन हो गई, फोर्टीन इंटू में फोर्टीन इंटू में एच हो गया, यही हमको निकालना था और इसी पर काम करना था। तो इधर करेंगे चौदह एकम चौदह, भाग तो जाएगा नहीं, फिर चौदह एकम चौदह, चौदह दूनी अट्ठाईस हो गया। अब यहाँ से सात दूनी चौदह हो गया, फिर से करेंगे दो पंजे दस, जीरो दो छक्के बारह हो गया, फिर ग्यारह दूनी बाईस हो गया, या तो सीधे सीधे कर लो, बाईस दूनी चवालीस हो गया, छः बचा बाईस तिया छियासठ, एच बराबर कितना आ गया ट्वेंटी। अगला सवाल, कोमल ने दो डिवाइस बेचे तथा उसने प्रत्येक को इतने में बेचा, यदि उसे पहले पर छः परसेंट का लाभ और दूसरे पर छः परसेंट की हानि, तो दोनों डिवाइसों की कुल लागत कितनी है। अब देखो छः परसेंट के लाभ यानी कि सौ से उसने एक सौ छः में चीज़ बेची, छः परसेंट की हानि का मतलब सौ से छः कम कर देंगे चौरानवे इतने का हुआ। अब वो क्या कह रहा था, हमें कुल लागत निकालनी, लेकिन सेलिंग प्राइस दोनों का सेम था, यानी कि इसमें हमें 94 का गुणा कर दें, इसमें 106 का, इसमें हम 94 का गुणा कर दें और इसमें 106 का। अब यहाँ पर देखो सेलिंग प्राइस यहाँ पर भी सेम है, यहाँ पर भी सेम है, यानी कि दोनों हमने बराबर कर लिए।
लेकिन हमें दिया क्या गया था, 106 इंटू में 94, यानी कि सेलिंग प्राइस प्रत्येक का दिया गया था, वो है यहाँ पर लिख लिया। कुल लागत मूल्य, कुल लागत मूल्य ये और ये इन दोनों का सम होगा, यानी कि जोड़ोगे 100 कॉमन ले लिया तो 106 प्लस का 94 हो गया, छः चार दस की जीरो हासिल लगा एक, नौ एक दस की जीरो हासिल लगा एक, दो हो गया और ये दो जीरो, यानी कि हमें इसी का मान निकालना था 20,000 का। बाकी कैलकुलेशन बची तो कर लेते हैं भाई, दो से यहाँ से काटेंगे, दो दो चक्कू आठ, दो सत्ते चौदह हो गया। अब यहाँ पर दो पंजे दस, दो तिया छः हो गया, दो दूनी चार हो गया, दो चौकू आठ हो गया, एक बचा दो ने में अठारह, दो एकम दो हो गया। अब यहाँ पर एक चीज़ देखो, ऑप्शन में आपने एक चीज़ देखी, यहाँ पर अगर हम करते हैं सात तिया इक्कीस, अब एक में किसका गुणा करें कि हमको एक मिल जाए, तो ऑप्शन में या तो ये आ जाएगा या तो ये आ जाएगा, ये तो आने के कोई चांस नहीं बचे ना, दोनों चले गए ना। अब 11 तभी आ सकता है, ऊपर देखो 11 की डिविजिबिलिटी कहीं है क्या, नौ दो ग्यारह, चार एक पाँच, बिल्कुल भी नहीं है, तो हटा दो। अगर फिर भी डाउट हो रहा है तो इन दोनों का गुणा कर लो, सात इक्कीस हो गया, हासिल लगा दो हो गया, ठीक है, और सात पंजे पैंतीस, चार तिया बारह, बारह पैंतीस सैंतालीस, उनचास हो गया, ठीक है, हासिल लगा चार हो गया, चार पंजे बीस, बीस से चार चौबीस, देखो इन दोनों का गुणनफल चौबीस इक्यानवे आ गया, कैंसिल आउट कर दो, आंसर क्या आ गया दस हजार, ठीक है। अगला सवाल, चक्रवृद्धि ब्याज पर कोई धनराशि तीन वर्ष में स्वयं की दोगुनी हो जाती है, समान ब्याज दर पर धनराशि को स्वयं का आठ गुना होने में कितना वर्ष लगेगा। अब तीन वर्ष में दोगुनी हो जाती है, अब कह रहा था आठ गुना, आठ गुना का मतलब हो गया दो की पावर तीन, बस ये जो यहाँ पर लिखा है वही बेस यहाँ पर बना लो, उसके अलावा जो भी पावर आती है, यानी कि यहाँ पर तीन पावर आई, तीन इंटू में जो भी समय पहले दिया था उसका गुणा कर दो, आंसर आ जाएगा नौ वर्ष। बस ये बेस याद रखना, जो बेस यहाँ पर है वही बेस यहाँ पर हो, बाकी पावर और पहले वाले समय का गुणा कर दो, आंसर आ जाता है। अगला सवाल, ए बी की तुलना में तीन गुना अच्छा कामगार है, इसलिए किसी काम को बी से साठ दिनों कम में पूरा कर सकता है। एक साथ काम करते हुए वे इस काम को कितने समय में पूरा कर सकते हैं? तो देखो ए बी से तीन गुना अच्छा, यानी कि इस तरीके से रहा होगा, ये तो इफिशियंसी आ गई, बी से साठ दिन कम में पूरा कर सकता है। भाई देखो अगर यहाँ पर ये इफिशियंसी है तो टाइम का रेशियो अपोजिट होता है, एक और तीन होता है, डिफरेंस कितना है दो का दो बराबर में कितना दे दिया था, साठ दिया था। अब वो कह रहा था बे इस काम को कितने दिनों में करेंगे एक साथ मिलकर। अब दोनों एक साथ जब काम करेंगे तो सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, इन दोनों का गुणा, यानी कि तीन बटे में तीन और एक चार, इसका मान हमें निकालना है, यानी कि तीन बटे चार का मान, तो साठ बटे में दो गुणे में तीन बटे में चार, ठीक है। तो यहाँ पर कर देंगे दो तिया छः और पंद्रह और दो दूनी चार, यानी कि पैंतालीस बटे में दो, इसका मतलब आ गया साढ़े बाईस।
ठीक है, ये तो पता है ना कि ए काम कर रहा है एक्स दिन में, बी काम कर रहा है वाई दिन में, पूछा जाए ए बी कितने दिनों में करेगा तो एक्स वाई अपॉन में एक्स प्लस का वाई, तो वही चीज़ हमने लिख दिया, वन इंटू में थ्री अपॉन में दोनों का प्लस कर दिया, बस। ठीक है, ये आपको पता होने चाहिए छोटे छोटे बेसिक, इनसे बहुत टाइम बचता है। अगला सवाल, दो संख्याएं इतने के अनुपात में हैं, उनके एचसीएफ और एलसीएम का गुणनफल इतना है, तो संख्याओं का योग क्या होगा? भाई आपको पता है एलसीएम इंटू में एचसीएफ बराबर में क्या होता है, फर्स्ट नंबर इंटू में सेकंड नंबर। अब यहाँ पर नंबर फाइव एक्स इंटू में सेवन एक्स और यहाँ पर दिया गया था आपको दोनों का मल्टीपल यानी कि टू एट थ्री फाइव, तो सात चौक अट्ठाईस जीरो सात पंजे पैंतीस हो गया, पाँच अट्ठे चालीस पाँच एकम पाँच, यानी कि एक्स बराबर कितना आ गया नौ। दोनों संख्याओं का सम यानी कि फाइव एक्स प्लस का सेवन एक्स यानी कि सात पाँच बारह एक्स का मान, तो बारह गुणे में नौ यानी कि एक सौ आठ आंसर। अगला सवाल, अब देखो इतनी राशि को पी क्यू आर के बीच में इतने अनुपात में तीन हिस्सों में बांटा जाता है, क्यू का हिस्सा बताना है। भाई सिंपल सी बात है, इनको सिंप्लीफाई कर लो, यानी कि छः पाँच दो का एलसीएम जो भी आता है ऊपर सब में गुणा कर दो, तो तीस का गुणा कर दें सब में, तो ये पंद्रह हो गया, पाँच छक्का तीस, छः पंजे तीस, पंद्रह छः इक्कीस, इक्कीस और पाँच छब्बीस, छब्बीस का मान दिया गया था one zero four double zero. Q का हिस्सा यानी कि छः का मान ये चला जाएगा पूरा पूरा चार बार, ठीक है, छः चौक चौबीस सौ आंसर आ गया, आसान था। अगला सवाल, एक स्कूल में 45% कर्मचारी महिला हैं, 80% महिला कर्मचारी और 60% पुरुष कर्मचारी। अब इसको आप लोग पढ़ना, ठीक है, पोस्ट ग्रेजुएट हैं। स्कूल में गैर पोस्ट ग्रेजुएट यानी कि नॉन पोस्ट ग्रेजुएट कर्मचारियों का प्रतिशत ज्ञात करें। इतनी शुद्ध हिंदी तो अच्छी नहीं लगती भाई। अब यहाँ पर देखो 45 आपकी कौन हो गई, वुमेन हो गई, तो मैन कितने परसेंट रहे होंगे, 55%, तभी तो 100% कोई बनेगा। यानी कि इसको सिंप्लीफाई करेंगे, पाँच नौ पैंतालीस, पाँच एकम पाँच। कैलकुलेशन आसान करने के लिए इसमें जीरो बढ़ा लो दो। अब इसमें से 80% महिलाएं हमारी पोस्ट ग्रेजुएट थी भाई, यही तो लिखा है, यानी कि 20% महिलाएं क्या होंगी जो पोस्ट ग्रेजुएट नहीं होंगी, तो यहाँ से हम 20% निकाल लेते हैं ना, यानी कि 180 आ गया। अब इसी तरीके से पुरुष में साठ पुरुष 60% तो थे पोस्ट ग्रेजुएट, लेकिन 40% क्या होंगे जो नहीं होंगे, यानी कि इसका 40% ग्यारह चौक चौवालीस, चार सौ चालीस हो गया। टोटल कितने हो गए, जीरो आठ चार बारह, हासिल लगा एक दो चार दो छः हो गया, यानी कि 620। टोटल कितने थे भाई, टोटल हमारे पास यहाँ से हम निकालेंगे तो 2000 निकल के आ जाएगा, हमें इन्हीं में से तो निकालना था, 2000 से डिवाइड कर देंगे, 100 का गुणा कर देंगे, आंसर क्या आ जाएगा, दो तीन छः, दो एकम दो, इकतीस परसेंट। अगला सवाल।
एक दुकानदार अपना सामान 30% की छूट पर बेचता है, इतने विक्रय मूल्य वाली वस्तु का अंकित मूल्य ज्ञात कीजिए। अब ये देखो 30% की छूट पर बेचता है, तो ये देखो हमारे पास अगर 100 की चीज़ है, 30% छूट देंगे तो 70 बचा, ये क्या बन गया, ये सेलिंग प्राइस, ये मार्क प्राइस। तो इसी का तो मान दिया गया था ग्यारह नौ जीरो, तो सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस होता है, सत्रह गुना हो गया, इसका भी सत्रह गुना कर देंगे तो आंसर क्या आ जाएगा, सत्रह सौ। अगला सवाल, अब इन नंबरों का औसत बताना भाई, फटाफट जोड़ के कर दो, या तो आप बारह का स्क्वायर और इधर हो गया तेरह का स्क्वायर, इधर चौदह का स्क्वायर, ये पंद्रह का स्क्वायर और ये सोलह का स्क्वायर। अब यहाँ से करोगे, ये आपके सीक्वेंस में तो दिए नहीं गए, यानी कि एक से लेके वहाँ तक, तो तब आप कर लेते। तो आप क्या करेंगे, सोलह तक का निकालेंगे, फिर एक से लेके ग्यारह तक का उनका डिफरेंस करेंगे, तब आंसर आएगा। इतना हम टाइम क्यों लगाएं, हम डायरेक्ट कर लेते ना भाई, जोड़ने में क्या टाइम लगने वाला है। तो नौ चार तेरह हो गया, तेरह और छः उन्नीस हो गया, उन्नीस और पाँच चौबीस, चौबीस और छः तीस की जीरो हो गया, अपॉन में क्या रहेगा, पाँच रहेगा। ये चीज़ समझ गए आप। फिर से अगले जोड़ लो, यानी कि चार और तीन सात, सात छः तेरह, तेरह और नौ बाईस, बाईस और दो चौबीस, चौबीस और पाँच उनतीस हो गया, यानी कि नौ जीरो मिल गया। ऑप्शन पकड़ो फटाफट, पाँच अट्ठे चालीस, पाँच नौ पैंतालीस, चार उनचास, यानी कि नौ जीरो यहाँ मिला, पाँच अट्ठे चालीस चार जीरो, पाँच अट्ठे चालीस, पाँच अट्ठे चालीस, चार चवालीस, चार जीरो, पाँच अट्ठे चालीस। बताओ आंसर आ गया निकल, बात खत्म। पूरा नहीं करना है आपको भाई, कैलकुलेशन इतना ही तो स्मार्ट आपको बनना है भाई। क्वेश्चन आना सबको सही बात है, लेकिन स्टेप्स कटिंग कौन कितनी कर पा रहा है वो बात होती है यार। बाकी नॉर्मल सा बेसिक से ही करते हैं, कोई ट्रिक व्रिक नहीं होती, कोई जादू टोना नहीं होता। बेसिक पकड़ो, आंसर पाओ, बात खत्म। अगला सवाल, चलिए फिर पंद्रह की शिफ्ट थ्री आपकी समाप्त हो गई है, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, कमेंट करके बताइएगा आपको कैसा लगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।